पहाड़ों की रानी कहे जाने वाले मसूरी में देर रात जमकर बर्फबारी हुई। आप टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि बर्फबारी के बाद कितना खूबसूरत नजारा यहाँ पर देखने को मिला। एक तरफ जहाँ बर्फबारी ने पर्यटकों का ध्यान अपनी तरफ खींचा, तो वहीं दूसरी तरफ मसूरी में ठंड और शीतलहर का प्रकोप भी बढ़ गया, जिससे स्थानीय लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो इस बार भरपूर जो बर्फबारी है वो हुई है, जिसका लुत्फ पर्यटकों की तरफ से अभी तक भी उठाया जा रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ स्थानीय लोगों की कहीं ना कहीं परेशानी जो है वो बढ़ती हुई है। ये मसूरी की तस्वीरें हैं, बेहद खूबसूरत इस वक्त मसूरी जो अब तक हम सिर्फ एक पोस्टर पिक्चर के जरिए देखते आ रहे थे, वहां पर अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो इस तरह का नजारा देखने को मिल रहा है। चाहे पेड़ पौधे, घर, हर कुछ जो है वो इस ताज़ा बर्फबारी से अटा हुआ दिखाई दे रहा है। तो खूबसूरत तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर R9TV के जरिए। तो सफेद चादर ने लोगों की मुसीबतें भी बढ़ा दी है। जो वहां रह रहे लोग हैं उनको बिजली, पानी, इन तमाम समस्याओं से दो चार होना पड़ रहा है। जहां पर्यटक कहीं ना कहीं खुश हैं, तो वहीं दूसरी तरफ स्थानीय लोग परेशान। तो सफेद चादर से किस तरह से पूरा मसूरी नजर आ रहा है वो आप देख सकते हैं। हर दूर दूर तक जो है बर्फ की सफेद चादर से पूरा जो नजारा है वो बेहद खूबसूरत। लेकिन अगर वहां रह रहे लोगों की बात करें तो यही खूबसूरत नजारा उनके लिए मुसीबत भी साबित हो रहा है, क्योंकि लोगों की रोजमर्रा की जो जिंदगी है वो सीधे तौर पर प्रभावित हो रही है, क्योंकि जिन रास्तों से वो होकर गुजरते हैं वहां पर भी पूरी तरह से बर्फ ही बर्फ जो है वो नजर आ रहा है। तो वहीं पानी और बिजली की समस्या भी लोगों के सामने खड़ी हुई है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर पर्यटकों की बात करें तो वो इस खूबसूरत नज़ारे का लुत्फ उठाते नजर आ रहे हैं। तो ये मसूरी की बेहद खूबसूरत तस्वीरें R9TV के माध्यम से आपके टीवी स्क्रीन पर। तो बर्फबारी से मसूरी का जो नज़ारा है वो बेहद खूबसूरत नजर आ रहा है। तो हालांकि स्थानीय लोगों को कहीं ना कहीं काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जो पर्यटक वहां पर पहुंच रहे हैं इसी से उनका व्यापार होता है। लेकिन जिस तरह से ठंड का प्रकोप जारी है उसके चलते लोगों की जो परेशानी है वो बढ़ती हुई। तो मसूरी में ठंड और शीतलहर का प्रकोप जो है वो बढ़ गया है, जिसके चलते लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि मौसम विभाग ने पहले ही चेतावनी जारी की थी।